सो, चलिए अभी हम लोगों के पास एक नया टॉपिक है और इस टॉपिक में हम समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर respiration क्या होता है। आप respiration से क्या समझते हैं, तो इस पूरे हम टॉपिक को समझने का प्रयास करेंगे और बहुत ही दिलचस्प भी होगा। तो चलिए सबसे बेसिक चीज़ पहले हम लोग समझते हैं कि respiration का मतलब आप क्या समझते हो। आप लोग ज़्यादातर यही समझ रहे हो कि जब हम ऑक्सीजन को अंदर ले जाते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को जब छोड़ देते हैं तो इसको respiration बोलते हैं। तो क्या आप यही समझते हैं? अगर आप ऐसा समझते हैं तो ये प्रॉपर respiration का डेफिनेशन नहीं हुआ, फिर ये गलत हो गया। तो सही मायने में क्या है इसका मतलब? तो देखिए, जब आप, आप ऑक्सीजन को लेते हो और कार्बन डाइऑक्साइड को अपने शरीर से बाहर फेंकते हो तो इसको हम क्या बोलते हैं? ब्रीदिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ब्रीदिंग। टर्मोलॉजीज को समझिएगा, ठीक है। तो बेसिकली हम लोग यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि जब भी गैसियस एक्सचेंज होता है, गैसियस एक्सचेंज कहने का मतलब कि जब आप ऑक्सीजन को अपने बॉडी के अंदर लेते हो, ठीक है, और ऑक्सीजन कहाँ रहता है? एटमॉस्फेयर में होता है, हमारे हवा में होता है, और फिर हम बदले में अपने बॉडी से क्या छोड़ते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड, यानी कि एक्सचेंज ऑफ गैसेस हम लोग करते हैं। तो गैसियस एक्सचेंज जो होता है इसको हम क्या बोलते हैं? ब्रीदिंग। इसको हम बायोलॉजिकल टर्म में क्या बोलेंगे? That is the breathing, breathing बोला करेंगे। लेकिन अगर हम बात करें कि जब आप खाना खाते हो, ठीक है, break down of simple food in order to release energy inside the cell, that is the cellular respiration. अब यहाँ पे आपको समझना है, अब आपको क्या है कि जैसे आपके पास खाना आप खाते हो, कुछ भी खाना खाते हो, ठीक है, तो जैसे कि मान लीजिए कि आपने कुछ भी खाना खाया और खाना खाने के बाद जैसे कि यहाँ पे आपने खाना खाया, अब खाना आपने खाया और उस खाना को अब क्या किया जाएगा? ब्रेक डाउन किया जाएगा, सिंपल फूड में उसको कन्वर्ट किया जाएगा, ठीक है। तो जब वो सिंपल फूड में क्या होगा? कन्वर्ट होगा। क्यों कन्वर्ट होगा? ताकि उससे क्या बन सके? एनर्जी बन सके आपके सेल के अंदर, ठीक है। तो जब फूड जो है उसको ब्रेक डाउन किया जाता है ताकि उससे क्या बन जाए? एनर्जी जो है वो बन जाए। तो इसको हम क्या बोलते हैं? Respiration बोला करते हैं। तो respiration सिर्फ इसी को नहीं बोलेंगे जिसमें दोनों प्रोसेस इन्वॉल्व होगा, ठीक है, जिसमें दोनों प्रोसेस क्या हो? इन्वॉल्व हो, यानी कि ब्रीदिंग भी होता हो और जो भी हम खाना खाएंगे उस खाना से ऑक्सीजन क्या करेगा? ऑक्सीडाइज होगा। ऑक्सीडाइज होने के बाद आपने केमिस्ट्री का चैप्टर वन पढ़ा है तो आपने ऑक्सीडेशन रिएक्शन जरूर पढ़ा होगा, उसमें आपको ये बात बताया गया कि respiration जो है वो ये क्या करता है? ऑक्सीडेशन रिएक्शन करता है। क्योंकि आप जो भी खाना खाओगे उस खाना में क्या होगा? ऑक्सीडाइज होगा, मतलब ऑक्सीजन उससे जुड़ेगा और आपके खाना को बर्न करेगा, जला देगा और उसको एनर्जी में कन्वर्ट कर देगा। तो जब उसको एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है तो उस पूरे प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, respiration बोला करते हैं। सो बेसिकली आप यहाँ पे समझ गए होंगे कि respiration किसको हम कहते हैं, ठीक है। इसमें ब्रीदिंग भी है, सांस का लेना और सांस का छोड़ना, ये भी प्रोसेस होता है। और साथ ही साथ क्या होता है, एनर्जी रिलीज करने का भी काम किसका है, इसी का है। यानी कि फूड को ऑक्सीडाइज करेगा और बदले में हमें क्या देगा, एनर्जी देगा, ताकि आप बोल सकेंगे, आप कहीं पे खेल सकेंगे, आप पढ़ सकेंगे, आप दौड़ सकेंगे, आप हैवी एक्सरसाइज कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको क्या चाहिए, एनर्जी चाहिए, और ये एनर्जी आपको respiration प्रोसेस से ही मिलेगा, ठीक है। तो बेसिकली इस पूरे फिगर को देख के भी आपने क्या किया होगा, समझ लिया होगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ तक आपने ये देख लिया कि अब आप यहाँ पे देख रहे हैं कि आपने फूड खाया, फूड खाया, उसके बाद आप उसमें ऑक्सीडाइज हुआ, ऑक्सीडाइज होने के बाद आप आप देख सकते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया में जाके क्या हो रहा है, एनर्जी बन रहा है। अब देखिए जो बच्चे क्लास नाइन्थ में नहीं पढ़े माइटोकॉन्ड्रिया, तो थोड़ा सा आपको दिक्कत होगा, लेकिन फिर भी देख लीजिए ये ये वाला जो हिस्सा दिखाई दे रहा है इस तरह का, इसी को हम कहते हैं माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। तो माइटोकॉन्ड्रिया में जाके क्या करता है कि एनर्जी में जो है वो कन्वर्ट हो जाता है और उसके बाद आपको हर काम करने के लिए क्या करता है, एनर्जी प्रोवाइड करता है। तो इस तरह की जो भी चीज़ें होती हैं इसको हम क्या कहते हैं, सेलुलर respiration कहते हैं, या सिंपली आप इसको respiration भी कह सकते हैं। तो बेसिकली आप इस बात को समझ गए होंगे कि आखिरकार respiration क्या होता है।